दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr K K Pandey और आपका इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि आजकल जैसे कि बातचीत चल रही है कि बच्चों को भी कोरोना वायरस के इन्फेक्शन हो सकते हैं, तो कैसे हम बच्चों को इन सारी चीज़ों से बचा सकते हैं। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक यही रहेगा, तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं इस बारे में। दोस्तों इसको शुरुआत करें इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी दबाइएगा ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की जानकारी आप लोगों को मिलती रहे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों बच्चों को कैसे हम इन सारी चीज़ों से बचा सकते हैं। बच्चों को दोस्तों आप जब भी देखेंगे कि ऐसी कंडीशंस होती है तो बच्चों को मेंटली स्ट्रांग करना दोस्तों हमको पहला हमारा काम ये है कि बच्चों को मानसिक रूप से मजबूत करना है। बच्चे मानसिक रूप से मजबूत कब होते हैं दोस्तों? देखिए जब भी आप डरते हैं या कोई भी इंसान डरता है तो उसकी इम्यूनिटी वीक होती है दोस्तों। तो बच्चों को ऐसा क्या करें कि बच्चे डरे ना। बच्चों की इम्यूनिटी को बूस्टअप करने के लिए दोस्तों जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हमारी ये है कि बच्चों को सही जानकारी दें। बच्चों को जो सोशल मीडिया पे या न्यूज़ पे जो जितनी भी चीज़ें आ रही हैं, न्यूज़ आ रही है कि ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, इन सारी चीज़ों से बचा करके रखें, इन सारी चीज़ों से बच्चों को दूर रखें। बच्चों को दोस्तों खाने पीने में ज़्यादा ध्यान दीजिए ताकि बच्चों की इम्यूनिटी बढ़े अंदर से। अब बच्चों को ऐसे हम क्या कर सकते हैं ताकि बच्चों को बच्चों की इम्यूनिटी बढ़ेगी इससे। दोस्तों बच्चों के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आप अपने बच्चों को हरी साग सब्जियां, पत्तेदार सब्जियां, फल फूल या ऐसी चीज़ें जिसमें साइट्रस फ्रूट्स होते हैं, विटामिन सी ज़्यादा पाई जाती है, उन सारी चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन कराएं। ये बच्चों की इम्यूनिटी को बूस्टअप करने में बहुत काम आएगा दोस्तों। आज के समय में खीरा, ककड़ी, गाजर इस टाइप की जो भी चीज़ें अवेलेबल हैं, टमाटर है, पालक है, इन सारी चीज़ों का आप सेवन कराइए बच्चों को, इससे बच्चों की इम्यूनिटी बहुत अच्छी रहेगी दोस्तों। दूसरा काम जो बच्चों के लिए करना है वो ये कि बच्चों के लिए दोस्तों आपने व्यायाम पे ज़्यादा फोकस करना है। बच्चों को अंदरूनी कैसे मजबूती मिलेगी, क्योंकि ऑक्सीजन का लेवल ही बताता है कि आप कितने मजबूत हैं। तो बच्चों को ऑक्सीजन के लेवल को बढ़ाने के लिए क्या करना है, उनको धीरे धीरे करके उनके अंदर से फेफड़े की जो कैपेसिटी है वो बढ़ानी है। और फेफड़े की कैपेसिटी कैसे बढ़ेगी, देखिए बच्चे होता क्या है कि बच्चे जब बाहर खेलते हैं दोस्तों तो ऑटोमेटिक इतना भाग दौड़ होता है उनका कि अच्छे से पर्याप्त मात्रा में सांस लेना उनके लिए बड़ा आसान होता है। आजकल क्या है कि बच्चों को कमरे में कैद कर दिया गया, बाहर नहीं निकलना, ये नहीं करना, वो नहीं करना, तो अब वो इंडोर गेम्स खेल खेल करके और न्यूज़ देख देख करके वैसे ही हतोत्साहित हैं, परेशान हैं। तो उनको क्या करना आपने कि बच्चों के साथ बैठ करके खेलना, उनके साथ में खेलना दोस्तों, उनको प्राणायाम कराना, उनको व्यायाम कराना, उनके साथ एक्सरसाइज करनी है, उनके साथ छत पे जाना है, घूमना है, उनके साथ रहना है दोस्तों। बच्चों की इम्यूनिटी को बढ़ाना है, उनके लिए बहुत ज़्यादा आपने फोकस करना है कि उनकी इम्यूनिटी बूस्टअप हो। तो उसके लिए उनके लिए वो उनके साथ में ये सारे काम करने हैं, एक्सरसाइज, प्राणायाम, व्यायाम, ये सब कुछ करना है। खाने पीने में मैंने आपको बताया है कि उनके साथ में ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी चीज़ें आप भी सेवन करिए, उनको भी खिलाइए।
जिस ताकि खून बढ़े बच्चों का बच्चों का खून बढ़ेगा तो ऑटोमेटिक क्या होगी, बच्चों की इम्यूनिटी बूस्टअप होगी उससे। तीसरा दोस्तों जो सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि बच्चों को इन सारे न्यूज़ से दूर रखना है। मैंने आपको पहले बताया, ऐसे न्यूज़ से चूँकि आप जब डरे होते हैं तो इम्यूनिटी वीक होती है, बच्चे डरते हैं तो उनकी इम्यूनिटी वीक, घबराहट में इंसान कोई भी सही फैसला नहीं ले पाता है दोस्तों। घबराहट में क्या होता है कि ऐसे ऐसे हार्मोन शरीर में रिलीज़ होते हैं जो कि हमारे शरीर की जो जितनी पावर्स होती हैं वो एक जगह पे इकट्ठा कर लेते हैं। अब सोचिए कि अगर घर में कहीं पे अगर एक बड़ा सा घर है और घर में कई सारे सैनिक लगे हुए हैं देखभाल करने के लिए, और कहीं पे अगर कोई भी दिक्कत हो जाए, कोई आवाज़ आ जाए, कोई डर वाली बात हो जाए, तो सारे सैनिक कहाँ पहुँच जाएंगे? जब वहाँ पहुँच जाएंगे तो बाकी तो कोई भी चोर या बाहर का कोई भी आदमी उस पर अटैक कर सकता है कि नहीं कर सकता। यही होता है हमारी इम्यूनिटी के साथ में दोस्तों। तो हमको क्या करना है कि हमको अपने शरीर के सिर से लेकर पाँव तक के हर एक चीज़ को मजबूत रखना है, ठीक है। तो पहली बात तो ऐसे न्यूज़ से बचना है, दूसरे सारे ये सारे काम करने हैं, खाने पीने का और प्राणायाम व्यायाम। अब दोस्तों जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हम बात करेंगे होम्योपैथिक में ऐसी कौन सी चीज़ है, ऐसी कौन सी दवा है जो कि बच्चों की इम्यूनिटी को बूस्टअप कर सकती है। तो दोस्तों होम्योपैथिक में बेहतरीन दवा है जिसको हम लोग बोलते हैं five phos combination. Five phos दोस्तों बायोकेमिक में आती है, बहुत ही बेहतरीन है, three X, six X, twelve X में आती है। आप इसको किसी में भी ले सकते हैं। बच्चों को दिन में तीन बार, चार बार, चार चार गोली, तीन तीन गोली आप देते हैं तो ये बच्चों की जो नेचुरल कमी होती है दोस्तों, बच्चों को नेचुरल फॉर्म में क्या चाहिए बच्चों को, क्योंकि विकास हो रहा होता है, हड्डियों में ग्रोथ हो रही होती है, खून चाहिए होता है तो उनको फास्फोरस चाहिए, कैल्शियम चाहिए, ठीक है, सोडियम, जो भी चीज़ें उनको चाहिए होती है, तो इसमें natrum phos, ferrum phos, mag phos, calcarea phos, तो ये सारे जो फास हैं ये इसके अंदर में मिले हुए हैं अलग अलग कॉम्बिनेशन में। तो ये बच्चों की इम्यूनिटी को अंदर से मजबूत करते हैं दोस्तों। और बच्चे अगर अंदर से मजबूत रहेंगे तो उनको बाहरी चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ेगा। अभी बाहर से आपने प्रोटेक्ट कर लिया, अंदर से भी मजबूत है, तो फिर किसी भी वायरस बैक्टीरिया का कोई असर नहीं होना है, क्योंकि शरीर सबसे बड़ा डॉक्टर खुद ही है। ये आपके हमारे बच्चों के सबके शरीर की रक्षा स्वयं कर सकता है, सबको हील खुद कर सकता है दोस्तों। हील ये करता है, खुद करता है। चोट लग जाती है, कहाँ हम दवा लेते हैं, अपने आप ही सही हो जाती है। बहुत सारी चीज़ें, बहुत सी छोटी मोटी चीज़ें होती हैं, उनको पता भी नहीं चलता कब हुई और कब सही हो गई। तो ये सब कुछ इसके अंदर है, हमको इसको पावर देना है, हमको इसकी जो क्षमता है उसको वीक नहीं करना दोस्तों। तो अगर हम इसको स्ट्रॉन्ग करते जाएंगे तो आप देखेंगे धीरे धीरे करके सारी बीमारियाँ ऑटोमेटिक दूर होती चली जाएंगी। सकारात्मक सोच रखना है, पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड बहुत ज़बरदस्त होता है दोस्तों। पूरा व्यायाम करना है, अच्छी नींद लेना है, बिना किसी डर के भय के अपना सारा काम करना दोस्तों। तो फिर आप देखेंगे कि बहुत ही बेहतरीन हो जाएगा। और कोई भी तकलीफ हल्की फुल्की होती है, जैसा कि सर्दी जब मौसम चेंज होता है तो होता ही है, तो उसमें आपने जनरली जो होम्योपैथिक दवाएं आती हैं उनका सेवन करना है। एलोपैथिक मेडिसिन से बचना है दोस्तों, क्योंकि वो आपकी इम्यूनिटी को वीक करती है। कारण ये होता है कि वो जो ख़राब सेल्स हैं उनको तो समाप्त करती ही करती है, जो अच्छी सेल्स होती है वो भी इसके साथ में डैमेज हो जाती हैं और डैमेज होने के कारण इम्यूनिटी वीक होनी शुरू हो जाती है।
तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की जानकारी से आप लोग को फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। और दोस्तों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो इसको अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में, फैमिली फ्रेंड्स में इसको शेयर करिएगा ताकि वो लोग इससे फ़ायदा ले सके। दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नई जानकारी में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।